मुझे ना ऐसे गर्मा गर्म राइस के साथ चटपटी हल्की ग्रेवी वाली सब्जी मिल जाए ना, तो जो कहते हैं ना माय सोल इज़ सेटिस्फाइड, वैसा फील होता है। ऐसी एक सब्जी है जैसे हमारे घर पे बनती है, सरसों के मसाले वाली, आलू पालक और बैंगन को मिला के बनने वाली सब्जी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार और बहुत ही asan recipe. इसके लिए हम ना कढ़ाई में लेंगे सरसों तेल और उसमें डालेंगे थोड़ा सा मेथी। मेथी जब एक बार तड़क जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ आलू। कच्चा आलू है जिसे छील के हमने काट लिया है। आलू को थोड़ा सा भूनेंगे और फिर इसमें डाल देंगे बैंगन, छोटे टुकड़ों में कटा हुआ। ये छोटे वाले बैंगन थे इसलिए मैंने लंबा लंबा काटा हुआ है। तो बस अब आलू और बैंगन को हम फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए और साथ में इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट। मैंने कूटा हुआ लहसुन डाला है, आप लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। और अब हमें इसे अच्छे तरीके से भून लेना है थोड़ी देर के लिए। जब एक बार बैंगन थोड़ा सा भुन जाएगा ना तो हम इसमें डालेंगे मसाले। थोड़ा सा सरसों का मसाला, ये एक छोटा चम्मच पिसा हुआ सरसों है, ये डेढ़ छोटे चम्मच धनिया पाउडर है, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप तीखा कम खाते हो तो लाल मिर्च थोड़ा कम डालो। और बस मसालों को हम भून लेंगे, क्योंकि मसाले जल जाएंगे तो हमने थोड़ा सा पानी डाला है और पानी डाल के मसालों को अब भून लेना है। स्वाद के अनुसार इसमें नमक भी डालेंगे, मैंने एक छोटा चम्मच डाला है। अच्छा, नमक डालते हुए ये ध्यान रखें ना कि जितना आलू और बैंगन हो उस हिसाब से नमक डालें, क्योंकि पालक क्या होता है ना, पहले तो ज़्यादा दिखता है पर गलने के बाद बहुत थोड़ा सा रह जाता है और उसे देखते हुए आप नमक डालोगे तो फिर नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो मसाले जब अच्छे से भुन जाएंगे तो हम उसमें डालेंगे कटा हुआ पालक। पालक को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है, धो लिया है और काट लिया है। तो पालक पहले तो बहुत ज़्यादा लगता है तो आपका कढ़ाई पूरा भर जाएगा, उसे चलाने में भी दिक्कत आ रही है। तो मैं बस हल्का सा इसे मिक्स करूँगी और इसे पाँच मिनट के लिए ढक दूँगी। ढकने से क्या होगा ना, वो अपना पानी छोड़ देगा और गल जाएगा, तो इसे भूनने में भी आसानी होगी। पाँच मिनट बाद आप देख रहे हो, जब मैंने ढक्कन हटाया तो कितने इसने पानी पूरा छोड़ दिया है। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को हाई करके इसे भी भून लेंगे इसके साथ। बेसिकली जो पानी पालक ने छोड़ा है ना, उन सबको सुखा लेंगे। तो जब ये इस तरीके से एक बार हो जाएगा तो इसमें अब हम डालेंगे पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है, बस इतना कि सब्जियां थोड़ी सी ढक जाए ताकि वो अच्छे से पक जाए, क्योंकि इसके अंदर पालक है तो पालक भी अपना पानी छोड़ेगा और ज़्यादा फिर पानी हो जाएगा। तो बस अब हम सब कुछ को मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के इसको पकाएंगे दस मिनट के लिए धीमी आंच पे, या जब तक आलू अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता।
दस मिनट बाद ढक्कन हटाया और ये देखो, सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है, बहुत ही अच्छी बनी है। बस मिक्स कर लेंगे। आपको अगर इसे पतला चाहिए तो थोड़ा और पानी डाल लो, पर मेरे लिए ये परफेक्ट है। अब हम चलेंगे और फटाफट से इसे सर्व कर लेंगे। सर्व करने के बाद मैंने इसे गार्निश किया है एक धनिया के छोटे से डंठल के साथ और सर्व किया है इसे गर्मा गर्म राइस के साथ, जैसा मुझे पसंद है। आप भी इसे एक बार ट्राई करो और अपना रिस्पॉन्स ज़रूर बताओ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ऐसे आसान और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.